आदणी हमारे प्यारे भाईयो इसे कहते हैं गुड़हल गुड़हल आईसी गजब की चीज है आप देखिए गुड़हल का फूर इनीमिया रोक के लिए बहुत अच्छा है और गुड़हल पत्री के लिए भी बहुत अच्छा है जिसके पित्र के में पत्री हो तो इसका चूरर बनाकर ये गरम पानी से लिया जाता है और ये इतना अच्छा है कि कहा नहीं जा सकता है आईसे देखिए गुड़हल के फूर इनी को खटे कर लीजिए और ये पत्री के काम में आते हैं इनीमिया के काम में आते हैं हमारे यहां पर बड़ी तब स्वकार देखिए यह चोटी दुधी है यह देखो चोटी दुधी है इसको तोड़े गे तो इसमें सपे सपे दूर सा निकलेगा देखिए यह दूर निकल ला है यह दुधिया बहुत गजब की काम हो है लेटिंग होती हूं यह कुछ भी यह मस् बाबा सीर के मस्तेवों उन पर लगाया जाता है लगाने से मस्ते सोके गिर जाते हैं ऐसे हमारे गुरुं का बताया हुआ यह नुक्सा है आपको मैं बताता हूं देखिये कि यह करंजलता है इसको कहते हैं करंजलता यह बड़ी गजब की चीज़ है डाइवडीज का नास कर देती है डाइवडीज को और अगर गुर्दे में पत्री वो किसी प्रकार की उसको भी निकाल देती है कि देखिए अम्रूद का पेड़ खड़ा हुआ है इसके पत्ते चाय में सुका कर डाइवडीज की बहुत अच्छी दबा है और आप देखिए यहां पर तो हर तरह की जड़ी बूटियां लगी हुई है देखिए यह सूरद मुखी है सुरद मुझकी देखिए कितनी अच्छी लगी हुई है यह जड़ी बूटियों में बहुत लाबदायक है देखिए यह को मैंने आपको दूदी दिखाई थी बहुती छोटी दूदी अब देखिए यह है बड़ी दूदी देखिए इसमें में दूद देखो आ गया यह देखो दूद आ गया है ऐसी बड़ी दूदी है दोनों दूदियों का काम अपना अलग अलग है आप देखिए लीवर के लिए ये हमारा भूमी आमला है हमारे भारत बर्ष में लाकों रुपे बरबाद कर देते हैं लीवर में लीवर के बारे में अजारों रुपया बरबाद कर देते हैं लीवर खराब होता है तो किड्री आटोमेटिक खराब हो जाती है तो ये भूमी आमला जो है हमारा ये बहुत अच्छा है इस भूमी आमला को उबाल के पिया जाता है लीवर सही बिलकुल ये दम नया हो जाता है तो भाई लोगों ऐसी में दबा बताते रहते हैं आप लोग देखिए और ये जड़ी बुटिया यूज करिए धन्यवाद अगर वीडियो अच्छी लगी हो जे भात माता की जे हो